Hello friends, आज का वीडियो है makehaul. मैंने कुछ प्रोडक्ट्स ट्राई करने के लिए लिए हैं जो कि आपके साथ मैं शेयर करना चाहती थी। नॉर्मली मैं ऑनलाइन लेती हूँ, जो नॉर्मली आप शॉप में जाकर लेते हैं या ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं उसमें प्राइसेस में फ़र्क होता है। बट मुझे मालूम नहीं था कि कौन सा शेड मुझ पे सूट करेगा, इसीलिए मैंने शॉप पे जाकर लिया है। तो मैं गई थी इन ऑर्बिट और ये है वहाँ का nyka शॉप जहाँ से मैंने कुछ प्रोडक्ट्स लिए हैं जो मैं ट्राई करना चाहती थी। साइजेस काफ़ी छोटे हैं, मुझे ऑनलाइन इतना पता नहीं चलता है, बट uh, सबसे पहले जो है वो है इंस्टेंट एज रिवाइंड इरेजर। देखिए कितना छोटा है और ये ऐसा है कि पॉकेट में आप रख सकते हैं। सो, ये कंसीलर है और इसे जहाँ पर भी आपको डार्क पैचेस वगैरह है वहाँ पर करके आप ब्लेंड कर सकते हैं और उसके ऊपर आपको फाउंडेशन लगाना है या उससे पहले फाउंडेशन के बाद आपको हाइड करना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोनों तरह से लोग यूज़ करते हैं। सो, ये मैं ट्राई करना चाहती थी। ये काफ़ी छोटा है, इसे इस तरह से इसका ढक्कन ओपन होता है और इसे ट्विस्ट करते हैं तो यहाँ से प्रोडक्ट निकलता है। आप इसे जहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम है, तो मुझे मलाजमा पिगमेंटेशन का प्रॉब्लम है, सो उसके ऊपर मैं यूज़ करती हूँ कंसीलर। सो इसीलिए ये मैंने लिया है, इजी टू यूज़ है। आपको जहाँ पर भी यूज़ करना है वहाँ पर आप लगा सकते हैं और फिर इसे ब्लेंड कर सकते हैं। सेकेंड प्रोडक्ट है निक्स का professional makeup total control pro. ये इस तरह की बॉटल आती है छोटी सी, मुझे लगा था ये बड़ी बॉटल होगी मगर ये काफ़ी छोटी है। मेरे हाथ काफ़ी छोटे हैं, ये याद <laughs> रखिएगा। और ये ऐसे एयर ड्रॉप्स होते हैं जैसे, उस तरह से है। सो, आज तक मैंने हमेशा क्रीम फाउंडेशन यूज़ किए हैं, ये पहली बार है जो थोड़ा लिक्विड ही है और मुझे पता नहीं वो किस तरह से मैं यूज़ करूँगी। मैं ट्राई करूँगी, कुछ नया ट्राई करने की कोशिश कर रही हूँ इस बार और लेट्स सी वो कितने टाइम तक चलता है, क्योंकि ये सिर्फ थर्टीन एम एल है, इसका प्राइस भी आ, मतलब इतना कम नहीं है। सो लेट्स सी कितने महीने चलता है ये। I normally use makeup whenever I go out, so let's see. मैं तभी वीडियो डालती हूँ और आपको बताती हूँ कि कितना इसका इफ़ेक्ट है, अच्छा है या नहीं है, या फिर से मुझे कुछ और ब्रांड चेंज करना पड़ेगा। तीसरी चीज़ है निक्स का professional makeup the marshmallow uh, primer. So primer is getting over, so मैंने सोचा ये नया वाला प्राइमर यूज़ करते हैं जो कि इस तरह से इसका टेक्सचर है। नॉर्मली प्राइमर ट्रांसपेरेंट भी होता है, ये थोड़ा सा हल्का सा पिंकी वाइटिश शेड है, क्रीमी है काफ़ी, इसमें ज़्यादा फ्रेगनेंस नहीं है, आ, हल्का सा, एकदम हल्का सा है और आप प्राइमर कभी लगाते हैं जब आपके इनलार्ज पोर्स होते हैं, आप फाउंडेशन लगाने से पहले या makeup यूज़ करने से पहले जब आपको अपनी स्किन को इवन करना होता है ताकि makeup जो है स्मूथली आए तो प्राइमर उसके लिए यूज़ किया जाता है। वो चीज़ है जो मैं काफ़ी यूज़ करती हूँ, काजल या आईलाइनर। नॉर्मली मैं काजल यूज़ करती हूँ nyka का पिंक वाला, मगर नॉर्म मैं ऐसे मैंने मैक का भी मेरे पास है सेम जो मैं आईलाइनर के लिए यूज़ करती हूँ, और ये लॉरियल का है। ये उस आ, मतलब नया आया है तो मैंने सोचा ये ट्राई करते हैं, फ्लैश कैट आई। सो ये इस तरह से इसका विंग दिया हुआ है तो आप इसे यूज़ करना चाहते हो तो कर सकते हैं, पता नहीं मैं तो ऐसे ही कर लेती हूँ। इस तरह से इसका स्पंज है आगे एकदम सॉफ्ट। सो आप कितना आपको विंग चाहिए, आईलाइनर कितना पतला और मोटा, आप उसके हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। जो लास्ट चीज़ है वो है ग्लोविश बाय हुडा ब्यूटी। ये है ब्राउन्ज़र। ब्राउन्ज़र मेरा ख़त्म हो रहा है, मैं नया ब्राउन्ज़र ट्राई करना चाहती थी और ये उसका सो आपको जहाँ पे भी ज़रूरत हो वहाँ पर आप, तो ये चीज़ें हैं मुझे समझ में नहीं आती है कि मैं कौन सा शेड यूज़ करूँ। तो नॉर्मली मैं हाथ से ही यूज़ करती हूँ, लेकिन अभी कहीं जाती हूँ तो आपको पता चल रहा है इस चीक पे और इस चीक पे, तो ये थोड़ा सा डिफ़ाइन करना होता है जब आपको, तभी आप you can see the difference. तो आपको थोड़ा सा ब्लेंड करना है देखिए, और इस तरह से। तो ये छोटी छोटी सी बातें हैं, मेरे ख्याल से आ, सब थोड़ा थोड़ा हम लोग सीख ही रहे हैं। मैं भी कुछ ऐसे ही सीख रही हूँ आप लोगों के साथ ही। सो ये आ, सब था मेरा टोटल प्रोडक्ट, पांच प्रोडक्ट्स थे। एक बात और मैं बताना चाहती हूँ कि प्रोडक्ट के पीछे हमेशा उसका कितने मंथ तक आप यूज़ कर सकते हैं ओपन करने के बाद। तो ढक्कन आपने ओपन किया, उसके बाद आपको कितने महीने तक यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक आप देखेंगे, यहाँ पर एक आ, खुला हुआ डब्बा है, वो उसके अंदर लिखा होता है कितने मंथ, इसमें ट्वेल्व मंथ्स लिखा हुआ है। तो आप जब आप ओपन करते हैं उसके बाद ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है। सो किसी में सिक्सटीन होता है, किसी में सिक्स मंथ्स होता है, किसी में you know जितने महीने हैं एटीन मंथ्स होता है, तो मतलब डेढ़ साल। तो इस तरह से उसमें मेंशन किया होता है। ये आपकी मर्ज़ी है आपको कितना यूज़ करना है। बट मैं कहूँगी कि जितनी डेट है उतना ही यूज़ करें तो अच्छा रहेगा। आई स्पेशली आई makeup है, वो मस्कारा या काजल है, तो उसमें थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा क्योंकि वो हमारे आइज़ के मतलब कांटेक्ट में है। सो ज़्यादा एक बार मैंने आई प्रोडक्ट यूज़ किया था तो उससे मेरी आइज़ में पूरे कट्स आ गए और आई स्वेलिंग हो गई। तो ऐसी चीज़ें मत यूज़ करिए जो you know नुकसान हो जाए। बाद में तो ठीक हो गया, लेकिन कभी-कभी ऐसी चीज़ें होती हैं तो ठीक नहीं होती हैं। डराना नहीं चाहती हूँ। अगर आप सोचते हैं कि आप इतना makeup यूज़ नहीं करते हैं तो आप छोटी बॉटल, जैसे कि मैंने बताया अभी ये छोटा है, लेकिन इसका ही कोई चीपर वर्जन आप ढूंढ सकते हैं ऑनलाइन, बहुत सारे मिलते हैं। फाउंडेशन के भी आपको इसी ब्रांड में चीपर वर्जन भी मिलेंगे ट्यूब वाले छोटे, तो आप पहले वो ट्राई करिए। अगर वो आपको ठीक लगता है और आपको लगता है आप यूज़ करते हैं तो आप बड़ी बॉटल लीजिए, ठीक है ना। सो, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, और नेक्स्ट टाइम जब मैं ये ट्राई करूँगी तो मैं आपको बताऊँगी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है, उसका क्या रिज़ल्ट है, मुझे अच्छा लगा या नहीं लगा। आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। Take care, bye.